जय हिंद साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल NIOS online hub में, जहां दोस्तों आपको मिलती है शिक्षक भर्ती और NIOS D.El.Ed से संबंधित कोई भी अपडेट आती है किसी भी राज्य से, तो आपको इस न्यूज और इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले दोस्तों न्यूज अपडेट प्रोवाइड करने का कोशिश रहता है और जो भी अपडेट आता है आपके बीच में प्रयास लाता हूं कि सही न्यूज आपको बीच ले पाऊं। दोस्तों उसी को लेकर जो है शिक्षा विभाग के तरफ से जो 50 परसेंट जितने भी D.El.Ed NIOS के माध्यम से डीएलएड किए थे और शिक्षा विभाग के तरफ से यानी प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह ने जो है पाँच तारीख के डेट में यानी पाँच मार्च को क्षेत्रीय निदेशक को जो है एक लेटर लिखा था और इस लेटर में बातें यही लिखी गई थी कि यहाँ पर जितने भी जो है NIOS D.El.Ed के माध्यम से जो डीएलएड किए हैं और अपना 50 प्रतिशत पूरा कर लिए हैं और जिसका भी अभी तक सर्टिफिकेट नहीं मिला था, तो उसी को लेकर जो है ये पत्र जो है क्षेत्रीय कार्यालय यानी पटना को लिखा गया था। और इसमें देख सकते हैं, इसमें अनुरोध किया गया था जो भी जो है NIOS के माध्यम से डीएलएड पूर्ण हो गया है और NIOS के माध्यम से पुनः प्लस टू यानी इम्प्रूवमेंट की एग्जाम में शामिल होकर 50 परसेंट या उससे अधिक कर लिया गया था, तो उसका प्रमाण पत्र निर्गत करने को लेकर जो है कार्रवाई और जो है की गई थी। यानी यहाँ पर देख सकते हैं जो कि पाँच तारीख के डेट में किया गया था। उसी को लेकर दोस्तों जो है क्षेत्रीय कार्यालय पटना के तरफ से जो है लेटर का जवाब आ गया है। तो इस लेटर में क्या-क्या बातें लिखी गई है सारा कुछ आपको ए टू जेड बताऊंगा। साथ में दोस्तों आपको बताऊंगा कि जो है शिक्षा विभाग ने ये जो है पहल की थी कि नौकरी पर आन पड़ी तो शिक्षा विभाग ने की पहल। देख पा रहे होंगे शिक्षकों के इम्प्रूवमेंट एग्जाम का सर्टिफिकेट दिलाने को हुआ हस्तक्षेप, यानी जिसका भी इम्प्रूवमेंट हो गया था, क्योंकि आपको दोस्तों पता है कि इम्प्रूवमेंट का लिंक जो है बंद हो गया है और इसको लेकर जो है दो लाख पूरे भारत में दोस्तों अगर बात करें तो दो लाख ऐसे टीचर हैं जो कि NIOS एनसी को लेकर जो है परेशान है। और आए दिन आप देख पा रहे होंगे कि जो है अलग-अलग राज्य में अलग-अलग हाई कोर्ट में इसको लेकर भी जो है केस हुआ है, आपको पता है। तो उसी को लेकर जो है शिक्षा निदेशक ने जो है लेटर जो है लिखा था प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने, और ये क्षेत्रीय कार्यालय को लिखा गया था। और दोस्तों आपको पता है कि आरटीआई एक्ट के के तहत जो है आप एक अप्रैल 2019 तक चाहे सरकारी हो या प्राइवेट स्कूल में हो, आप जो है प्रशिक्षण नहीं किए हैं तो आज जो है आपको पढ़ाने की अनुमति नहीं मिलेगी। साथ में दोस्तों जो इसमें बातें लिखा गया था कि जिसमें जिसका भी Improvement हो गया है उसका सर्टिफिकेट नहीं मिला है और ये देखा गया तब जो है यहाँ पर शिक्षा निदेशक ने जो है लेटर जारी किया और लेटर का जो दोस्तों फाइनली जो है जवाब आ गया है। यहाँ पर आप देखेंगे ये लेटर जो लिखा गया था, ये लेटर दोस्तों यहाँ पर आप देख लीजिए, ये लेटर जो है ये नंबर है और कल ही जो है ये लेटर जो है आया है यहाँ पर, लेकिन डेट आपको 10 तारीख ही दिख रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय संस्थान, national institute of open schooling, क्षेत्रीय केंद्र पटना रीजनल के सेंटर से जो है इसका जवाब आया है। तो क्या कुछ है पूरी आपको ए टू जेड बताऊंगा। क्या Improvement कर लिए उसका सर्टिफिकेट मिलेगा, तो इन सारी का, सारों मतलब जितना भी आपका क्वेश्चन है सारा जवाब जो है इस लेटर में आपको मिलने जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको ऐसे ही अपडेट आपको रेगुलर मिलती रहती है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं दिनांक है और यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है कि सेवा में डॉक्टर रंजीत कुमार, निदेशक शिक्षा विभाग पटना। इसमें लिखा है कि विषय राज्य के सरकारी विद्यालय में कार्यरत अप्रशिक्षित शिक्षकों को NIOS के माध्यम से प्रशिक्षण का D.El.Ed का प्रमाण पत्र जारी करने के संबंध में, और महाशय कृपया पत्रांक सेवन डिग्री छः ऑब्लिक दो हज़ार बीस तीन सौ तेरह दिनांक पाँच तीन दो हज़ार के संदर्भ ग्रहण करे। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये जो है लेटर नंबर है, ये लेटर नंबर जो है यहाँ पर जिक्र किया गया है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं ये लेटर नंबर जिक्र किया गया है। अब इसमें क्या लिखी गई, लिखा है कि उपरोक्त पत्र के तहत सूचित किया गया है कि भारत सरकार पत्रांक इतना दिनांक तीन आठ दो हज़ार सत्रह व राज्य सरकार के पत्रांक बीस ऑब्लिक इतना दो हज़ार तेरह तीन तीन सौ पचहत्तर दिनांक सोलह सात दो हज़ार सत्रह के आलोक में आरटीआई की धारा तेईस दो में की गई संशोधन के आलोक में दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार उन्नीस तक सभी सरकारी एवं गैर सरकारी यानी जो भी प्राइवेट या सरकारी विद्यालय में कार्य करते हैं अप्रशिक्षित शिक्षक अप्रशिक्षित शिक्षकों को प्रारंभिक प्रशिक्षण D.El.Ed प्रदान किया जाना है। यानी आपको पता है कि इकतीस मार्च तक जो है D.El.Ed का आ, किसी भी तरह से जो है इसको पूरा कराने को लेकर जो है संसद से पारित हुआ था, आपको पता है। और इसमें आगे कहना है कि D.El.Ed प्रदान करना है। साथ ही यह निर्देश है कि दिनांक एक चार दो हज़ार उन्नीस से किसी भी अपर शिक्षक को सेवा में कार्यरत नहीं रखा जाएगा। दोस्तों ये जो है ये पता है कि आपको अगर आप कोई भी प्रशिक्षण नहीं किए हैं तो आपको जो है चाहे सरकारी हो या गैर सरकारी विद्यालय हो, आप उसमें जो है पढ़ा नहीं सकते हैं। आगे कहना है, उपयुक्त आलोक में सूचित किया जाता है कि वैसे अभ्यर्थी जिनका उच्च माध्यमिक में यानी जो है फिफ्टी परसेंट या फोर्टी फाइव से कम प्राप्त था, उन अभ्यर्थियों द्वारा फिफ्टी प्रतिशत या फिफ्टी फोर्टी फाइव प्रतिशत प्राप्त अंक करने के लिए NIOS में प्रवेश लिया था। और जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि जब ये D.El.Ed कोर्स आरंभ हुआ था तो जितने भी अभ्यर्थी का 50 परसेंट नहीं था वो अपना इम्प्रूवमेंट NIOS के माध्यम से दे रहे थे। और यहाँ पर आगे कहना है कि करने के लिए NIOS से प्रवेश लिया था दिनांक तीस नौ दो हज़ार उन्नीस, यहाँ पर देख सकते हैं डेट बताया जा रहा है तीस नौ दो हज़ार उन्नीस तक परीक्षा में शामिल होकर 50 प्रतिशत या 45 उससे अधिक प्राप्त कर लिया था, वैसे सभी अभ्यर्थियों का प्रमाण पत्र निर्गत किया जा चुका है। यानी इसमें कहना है कि जो भी NIOS के माध्यम से जो इम्प्रूवमेंट दिए थे वो तीस नौ दो हज़ार उन्नीस की परीक्षा में शामिल होकर या उससे अधिक अंक लाया है, यानी 45 या इससे, ये डेडलाइन यहाँ पर बताया जा रहा है कि परीक्षा में निर्गत और उसका जो है प्रमाण पत्र निर्गत किया जा चुका है। अभी तक अगर बात करें तो दोस्तों बहुत सारे टीचर का इम्प्रूवमेंट हो गया है। इसके बाद जो है तीस नौ के बाद जो इम्प्रूवमेंट हुआ है, तो जैसे बहुत सारा टीचर ने तीस नौ दो हज़ार बीस के बाद जो इम्प्रूवमेंट किया था उसका प्रमाण पत्र अभी नहीं मिल पाया है। बहुत सारा टीचर ने हाल फिलहाल में इम्प्रूवमेंट किया उसका तो अभी उसका भी नहीं मिल पाया है। लेकिन दोस्तों अब बात करते हैं, यहाँ पर लिखा है एक अक्टूबर के बाद जो इम्प्रूवमेंट किया था क्या उनका प्रमाण पत्र नहीं मिल पाएगा? तो इसमें लिखा हुआ है कि एक दस दो हज़ार उन्नीस के बाद परीक्षा में शामिल हुआ अभ्यर्थी जिसका फिफ्टी प्रतिशत या फोर्टी फाइव अंक किया है वैसे अभ्यर्थी का प्रमाण पत्र जारी नहीं किया गया है। यहाँ पर दोस्तों साफ साफ लिखा हुआ है कि जिसका भी एक अक्टूबर 2019 के बाद जिन्होंने 50 परसेंट या 45 या उससे ज़्यादा अंक कर लिया है उसका जो है प्रमाण पत्र जारी नहीं किया गया है, क्योंकि नियम अनुसार मार्च 2019 के पब्लिक परीक्षा और 30 नौ 2019 तक के ऑन डिमांड परीक्षा में शामिल होकर निर्धारित प्राप्तांक करना था। यहाँ पर देख सकते हैं जो कि कमांडर परमजीत क्षेत्रीय निदेशक है, 10 तारीख को जो है रीजनल सेंटर यानी regional director national institute open schooling regional centre Patna के तरफ से लेटर जो है जारी हुआ है। और इस लेटर में जो है शिक्षा निदेशक ने कहा था कि जितने भी इम्प्रूवमेंट इसमें डेट नहीं दिया गया था, यहाँ पर देख सकते हैं इसमें डेट नहीं बताया गया है, लेकिन जो रीजनल सेंटर के तरफ से जो लेटर जारी हुआ है उसमें पूरी तरह से साफ कर दिया है कि जो है 30 नवंबर यानी 30 नवंबर सॉरी 30 सितंबर 2019 तक जिसने भी इम्प्रूवमेंट कर लिया है उसका सभी का जो है जो है प्रमाण पत्र निर्गत हो चुका है। और 1 अक्टूबर 2019 के बाद जो भी 50 परसेंट या जो है उससे अधिक या 45 प्राप्त किए हैं उसका जो है प्रमाण पत्र नहीं जारी किया गया है, इसमें बताया जा रहा है। और दोस्तों यहाँ पर और इसी को लेकर जो है बहुत सारा टीचर का यहाँ पर देख सकते हैं, एक अभ्यर्थी हैं रंजीत कुमार जो कि जो है प्राथमिक शिक्षा निदेशक को जो है ये मैसेज किया है कि सर NIOS द्वारा आपके प्रयास एवं लेटर नकारात्मक जवाब बहुत दुख दुखी हूँ। 10 से 20 वर्ष से जो शिक्षक रहते हुए शिक्षा के क्षेत्र में अपना योगदान दिया, जबकि NIOS की गलती से आज ये खामियाजा हम लोगों को भुगतना पड़ेगा। शिक्षक पद यहाँ पर देख सकते हैं, आगे लिखा है कि शिक्षक पद से सेवा मुक्त होना पड़ेगा, इस पर गंभीरता से ले महोदय सारा प्रोसेस को पूरा करते हुए D.El.Ed 80 प्रतिशत जो है पास Improvement कर लेना लेना है। यहाँ पर देख सकते हैं इसने कहा है कि सारा प्रोसेस को लेकर जो है कर लिया है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है अपशिष्ट शिक्षक जब तक आपका जो है D.El.Ed सर्टिफिकेट नहीं मिल जाता है आप जो है अनट्रेंड ही की कैटेगरी में गिने जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं शिक्षा विभाग की तरफ से तो ये पहल की गई थी, लेकिन वहाँ पर जो है रीजनल सेंटर यानी क्षेत्रीय कार्यालय की तरफ से ये जो है जवाब आता है कि जो है 30 सितंबर 2019 तक आपने जो है 50 प्रतिशत या उससे किया है तो आपका प्रमाण पत्र जो है जारी कर दिया गया है, लेकिन उससे बाद अगर किया है तो दोस्तों जो है जारी नहीं किया गया है। अब देखना है दोस्तों यहाँ पर पप्पू सर ने भी कहा है कि जो इसको लेकर हम लोग जो है पटना हाई कोर्ट में भी केस किए हैं और इसका जो है हम लोग सारा प्रमाण रखेंगे कि किसका गलती है। दोस्तों नीचे कमेंट करके बताना ये आखिर किसका गलती है, NIOS का गलती है या टीचरों का गलती है। तो क्या कुछ अपडेट होगा आपको इस चैनल के माध्यम से रेगुलर अपडेट दी जाएगी। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इतना ही अपडेट। वीडियो आपको कैसी लगी और आप किस रीजनल सेंटर से हैं, लगातार इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। एनसी को लेकर जो भी अपडेट आ रही है आप लोग के बीच आ, मैं ला रहा हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। उम्मीद करता हूं कि दोस्तों ये जो है जल्द से जल्द सुधर पाए, क्योंकि एक विधिक टीम जो है दिल्ली के लिए रवाना हो चुकी है और जैसे ही उसका भी कुछ अपडेट आएगा आप लोग को दी जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।